वैसे देखा जाए तो सोरियासिस ये स्किन की बीमारी है, लेकिन इसकी वजह से आदमी अंदर से टूटने लगता है, कॉन्फिडेंस कम होने लगता है। सोसाइटी में भी, समाज में भी लोग सोरियासिस के पेशेंट को एक अलग ही नज़र से देखते हैं और उससे बाकी के भी प्रॉब्लम्स ज़िंदगी में होते हैं, शादी में भी दिक्कतें आती है। तो ये बीमारी बहुत ज़्यादा त्रस्त करने वाली है, परेशान करने वाली है। अंदाज़न एक परसेंट लोगों को भारत में ये तकलीफ़ है और सोलह से लेके पैंतालीस के उम्र तक के बहुत ज़्यादा पेशेंट्स में ये पाया जाता है। तो क्या कारण है जिसकी वजह से ये सोरियासिस होता है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसका इलाज क्या करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत तकलीफ देने वाली बीमारी है, काफ़ी दिन तक चलने वाली बीमारी है। तो कौन से ऐसे घरेलू उपाय है, ट्रीटमेंट किस तरह से करना चाहिए, ये सब बातें मैं आपको इस वीडियो में आज बताने वाला हूँ। सो इसे पूरा अवश्य देखिए।
डॉक्टर टोंगसे होमिओपैथी ये चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें। बीमारी से मुक्त स्वस्थ जीवन जिए।
नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। सोरियासिस होता क्या है और ये बीमारी क्यों पैदा होती है, पहले इसको ज़रा समझते हैं। हमारी जो स्किन है, जो हमारी चमड़ी है, वो रोज नई बनती रहती है, सेल्स बनते रहते हैं। पुराने सेल्स जो है या डेड सेल्स जो है, जो सेल्स मर चुके हैं, वो ऑटोमेटिकली स्किन से निकल जाते हैं। नॉर्मल प्रोसेस है, हमारे ध्यान में नहीं आता है, अपने आप चलते रहता है। लेकिन अगर यही प्रोसेस फास्ट हो जाए, कई गुना ये प्रोसेस बढ़ जाए और आपके स्किन में फटाफट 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 नई नई सेल्स बनने लग जाए, तो क्या होगा? तो स्किन के ऊपर पपड़ी के जैसा जमा होने लगता है और इसी पपड़ी को हम लोग सोरियासिस कहते हैं। मोटे और ऐसे लाल लाल धब्बे इसमें हमको दिखने लगते हैं और ये बहुत तकलीफदायक बन जाता है। सो ये तो हो गया सोरियासिस बनने का कारण, लेकिन ये होता क्यों है, इसके पीछे कारण क्या है? तो ये ऑटो इम्यून डिसीज है। ऑटो इम्यून यानी कि खुद का ही शरीर इस तरह के सेल्स प्रोड्यूस करने लगता है। कभी कभी ये जेनेटिक भी होता है, अनुवंशिक भी होता है। अगर आपके पीढ़ी में किसी को है, आपके परिवार में किसी को है, तो ये आपको भी हो सकता है। ऐसा अनुवंशिकता भी इसमें एक कारण रह सकती है। कुछ कारणों से ये बढ़ता है। ठंडी से कभी कभी ये बढ़ जाता है, या फिर बहुत ज़्यादा सोप लगा दिए तो उससे ये बढ़ जाता है। इसमें मुख्य जो लक्षण हमें दिखते हैं उसमें होता है खुजली होना, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्केलिंग्स होने लगता है, स्किन ऐसे बाहर उभर के आती है, खुजली होने लगती है, जलन होने लगती है, स्केलिंग्स बन जाती है, पपड़ियाँ वहाँ पे बनने लगती है। अगर ये ज़्यादा हो गया, प्रमाण बढ़ते ही गया, तो इन्फेक्शन भी उसमें हो सकता है। कभी कभी पपड़ी के नीचे से खून भी निकल सकता है, स्वेलिंग हो सकती है। इसके साथ साथ और एक सिम्टम हमको सोरियासिस में पेशेंट में दिखता है, वो है नाखून। जो नेल्स होते हैं उसमें ऐसा गड्ढा गिर जाता है, कर्व बन जाता है। इस तरह से नाखून में भी चेंजेस इसमें दिखते हैं।
पेशेंट का स्ट्रेस लेवल भी इसमें बहुत बढ़ जाता है। सोरियासिस जो है इसकी कुछ खास जगह होती है, कुछ खास लोकेशंस होता है। ज़्यादातर केसेस में बालों के जो लेयर्स है, बालों के बीच में, स्किन के पास काफ़ी पेशेंट्स में ये दिखता है। ऐसे लेयर्स यहाँ पे दिखने लगते हैं, बालों के अंदर भी ये दिखने लगता है, गर्दन पे इसका प्रमाण बहुत ज़्यादा रहता है, कोहनियों में भी ये बहुत ज़्यादा दिखता है, दोनों कोहनियों में दिखने लगता है। उसी तरह से पैरों पे, सामने के भाग से भी ये दिखता है, पैरों पे भी दिखता है, छाती पे आता है, पीठ पे भी कभी कभी दिखता है। उसी तरह से अगर बगल में हो जाए या फिर जांघों के बीच में या फिर फीमेल्स में हमको ब्रेस्ट के नीचे के साइड में भी, यानी कि जहाँ पे ज़्यादा पसीना आता है उन जगहों पर भी ये इसका प्रमाण ज़्यादा दिखता है। और वहाँ के जो स्केल्स होते हैं, वहाँ की जो पपड़ियाँ होती है थोड़ी अलग प्रकार की होती है, वो थोड़ी चमकदार प्रकार की होती है, लाल और चमकदार इस प्रकार की ये बन जाती है। और ये इस प्रकार की बनती है पसीने की वजह से। सोरियासिस का निदान करना बहुत ही आसान है। कोई भी डॉक्टर अगर स्पेशलिस्ट के पास आप जाएंगे तो तुरंत वो स्केल्स देख के, आपके इन्फेक्शन को देख के ही वो पहचान लेंगे, या फिर कभी कभी स्किन बायोप्सी भी इसमें करनी पड़ सकती है। अब समझते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में, क्योंकि काफ़ी लोग इससे परेशान हैं और शॉर्टकट कुछ मिल जाए इसके पीछे रहते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसको ठीक होने के लिए वक्त देना ही पड़ेगा, because it's a auto immune disease, तो इसको जाने के लिए वक्त लगता ही है। लेकिन इसके साथ साथ अगर कुछ घरेलू उपाय अगर आप करेंगे तो ये ठीक होने में बहुत जल्दी आपको मदद करेगा। तो क्या उपाय करने चाहिए? सबसे पहले तो आपको कोई भी सोप, साबुन जो है वो नहीं यूज़ करना है। साबुन क्या करता है, आपके स्किन को ड्राई बनाता है। और जैसे मैंने शुरुआत में बताया तो सूखी अगर स्किन आपकी हो जाए तो इसका स्केलिंग बढ़ जाता है, तो साबुन बिल्कुल भी आपको यूज़ नहीं करना है। तो फिर आप बोलेंगे कि अगर साबुन नहीं लगाना है तो उसकी जगह क्या यूज़ करना है? तो सिंपल फार्मूला है, एक बाटली पानी लीजिए, उसमें दो चम्मच सेंधा मीठ डालिए और उस पानी से आप नहाइए, ताकि स्किन में जो है वो ड्राइनेस ना पैदा हो। दूसरा इंपॉर्टेंट उपाय आप घर पे ही कर सकते हो, वो है इसको मॉइस्चराइज रखना। वो कैसे करेंगे? दो चीज़ों से। एक तो आप कोकोनट ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल, अगर आप खोबरे का तेल भी इसको दिन में तीन से चार बार लगाते हो, जब भी आपको ऐसा लगे कि ये ड्राई हो रहा है, कोकोनट ऑयल ज़रूर लगाइए, उससे इसका ड्राइनेस कम होगा, स्केलिंग कम होगी तो और आपको तकलीफ भी कम होगी। तीसरा इंपॉर्टेंट उपाय जो घर में ही आप कर सकते हैं, and that is light therapy. रोज दस से पंद्रह मिनट आपको सुबह की जो कवली धूप रहती है उसमें बैठना है। उसमें कम से कम कपड़े पहन के या कॉटन के कपड़े पहन के आप बैठिए, ताकि डायरेक्टली धूप वहां पे लग सके। इसका भी बहुत अच्छा असर सोरियासिस में देखा गया है। चौथी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको करनी है, अगर आप किसी भी प्रकार का व्यसन करते हैं, शराब हो सकता है, सिगारेट हो सकता है या कॉफ़ी हो सकता है, तीनों को आपको पूरी तरह से बंद करना है। पांचवा इंपॉर्टेंट उपाय, सोरायसिस में देखा गया है कि अगर स्ट्रेस, टेंशन, परेशानी अगर ज़्यादा है, आपका अगर स्वभाव है स्ट्रेस लेने का, तो इससे भी ये बढ़ सकता है। सो रिलैक्स रहना है, स्ट्रेस को कम करना है। इससे रिलेटेड काफ़ी वीडियोस मेरे हैं, वो भी आप ज़रूर देखिए। छठी चीज़ घर पे ही जो आप कर सकते हो वो आप हफ्ते में दो या तीन बार नीम के पत्ते लाना है, उसका रस निकाल के पानी में डाल के उस पानी से भी आप नहा सकते हैं। इसका भी काफ़ी अच्छा असर सोरायसिस में देखा गया है। सातवीं महत्वपूर्ण चीज़ है आपका खान पान। खान पान का स्ट्रेस के साथ साथ इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो खाने पीने में आपने हरी सब्जियां खानी ही चाहिए, फलाहार आपने करना ही चाहिए, रोज़ कम से कम एक फल ज़रूर खाना है। उसी के साथ साथ आठवीं इंपॉर्टेंट चीज़ है एक्सरसाइज। अगर आप फिजिकल एक्सरसाइज नहीं करते हैं तो इमीडिएटली शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक फैक्टर इसमें होता है अच्छी नींद लेना। अगर आप किसी भी काम की वजह से, स्ट्रेस की वजह से आपकी नींद बराबर नहीं होती है तो उसकी तरफ भी ध्यान दीजिए। कम से कम सात से आठ घंटे आपकी नींद होनी ही चाहिए। ये तो हो गए घर पे करने के उपाय। अब बात करते हैं दवाइयों की। तो इसके लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन जो है वो है होम्योपैथी में, क्योंकि ये अंदरूनी बीमारी है, ये कोई बाहर से आने वाली बीमारी नहीं। इसलिए मेरा सजेशन है कि कोई भी ऑइंटमेंट बिल्कुल ना लगाए। स्टेरॉइड के ऑइंटमेंट लगाए जाते हैं, उससे ये कम हो जाता है। लेकिन काफ़ी पेशेंट्स मैंने देखे जो लोग ज़्यादा जितना ज़्यादा ऑइंटमेंट लगा के आते हैं उनको ठीक होने को उतनी ही ज़्यादा और देर लगती है, क्योंकि उससे सिर्फ सप्रेस हो जाता है, तात्पुरता अच्छा हो जाता है, ठीक नहीं होता है। तो हम लोग सजेस्ट करते हैं होम्योपैथी में कि आप एक्सटर्नल कोई एप्लीकेशन ना लगाए, सिर्फ कोकोनट ऑयल आपको लगाना है। उसके साथ साथ आप होम्योपैथी की ट्रीटमेंट शुरू कीजिए, क्योंकि होम्योपैथी ऐसी चिकित्सा प्रणाली है जो जड़ से बीमारी को निकालती है। आपकी पूरी केस हम लोग लेते हैं, पूरा स्टडी करते हैं, आपके इमोशंस का हम स्टडी करते हैं, आपके फिजिक का स्टडी करते हैं, उसको मिला के फिर आपको दवाई देते हैं। और इसीलिए खुद के मन से कोई भी दवाई मत लीजिए। सोरायसिस दो चार दिन, दस दिन, पंद्रह दिन में ठीक होने वाली बीमारी नहीं है, यह काफ़ी दिनों तक चलने वाली बीमारी है। इसलिए ट्रीटमेंट भी प्रॉपर डॉक्टर से ही करवाइए। मैं आपको मेडिसिन्स के नाम बता सकता हूँ, लेकिन वो बता के आपको वो दवाइयाँ लेनी ही नहीं है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। अच्छे डॉक्टर के साथ बात करके वहीं से आप ट्रीटमेंट शुरू कीजिए। आप मुझसे भी बात कर सकते हैं, मेरा नंबर नीचे दिया है। होम्योपैथी में इसका स्थायी इलाज है, मैंने काफ़ी पेशेंट्स इसके ठीक किए हैं। सो स्ट्रेस फ्री रहिए, खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you.